नमस्कार, आप देख रहे हैं Newstop India, मैं हूं जगतपाल। छठ महापर्व की जो रौनक है चारों तरफ दिख रही है। पूरे हिंदुस्तान के अंदर में छठ महापर्व को बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। बहुत बड़ी आस्था का त्यौहार है और आज हम रांची जिला के अंतर्गत Bundu प्रखंड के आज एक ऐसे ही अद्भुत छठ का एक ऐसा व्रतियों के लिए एक बहुत सौगात लेकर के आता है जिसको बोलते हैं सूर्य मंदिर। आपको बताते चलें कि ये छठ भगवान सूर्य के प्रति एक बहुत बड़ी आस्था है। शाम का अर्घ, सुबह का अर्घ दिया जाता है और ये Bundu की जो स्थली है सूर्य मंदिर के प्रांगण के नीचे एक तालाब है जिसमें बहुत दूर दूर से श्रद्धालु यहाँ पर छठ व्रती आते हैं और छठ व्रत करते हैं, यहाँ पर पूजन पाठ करते हैं। आज हम यहाँ पर खड़े हैं सूर्य मंदिर का ये जो तालाब है जहाँ पर पूरे प्रदेश के लोग अलग अलग जगह से लोग यहाँ पर आते हैं। शाम को ही आ जाते हैं। आज शाम का पहला अर्घ है, शाम का आज पहला अर्घ है और आज यहाँ पर अलग अलग जगह से जमशेदपुर, रांची, बोकारो, धनबाद, ना जाने किधर किधर से लोग यहाँ पर आते हैं अपना, चूँकि कहते हैं कि ये सूर्य भगवान का एक ऐसा अनुपम संग्रह है जहाँ पर सूर्य देवता का भी दर्शन होता है और एक बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पर छठ घाटों को सजाया जाता है। और यहाँ की जो समिति है ये पूर्ण रूपेण यहाँ के जितने भी छठ व्रती होते हैं उन सब के लिए सुविधाएं मुहैया कराती हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये जो छठ का ये जो जो घाट है साफ सुथरा होकर के सज धज कर तैयार है। लोग यहाँ अपना नंबर भी लेते हैं और इस प्रकार से पूरी व्यवस्था कराई गई है। हर साल, प्रत्येक साल छठ व्रतियों के लिए विशेष यहाँ पर तैयारियां की जाती है ताकि दूर दूर से आने वाले लोगों को ऐसा लगता है कि हम छठ पूजा का जो पूजा है वो यहीं पर आकर के करें। अभी अभी बातचीत मैं कर रहा था आपको छठ के बारे में। यहाँ पर जब भी दूर दूर से कुछ लोग आते हैं तो यहाँ पर उनको टोकन दिया जाता है और टोकन देने के बाद उनको एक जो जगह है मुहैया कराई जाती है और अभी भी वो लगातार चल रहा है। जितने भी छठ व्रती हैं वो टोकन लेकर के यहाँ पर अपना जगह सुनिश्चित कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ यह है कि इस बार जो लगातार Bundu नगर पंचायत की ओर से भी लगातार तैयारियां चल रही थी, साफ सफाई की तैयारियां चल रही थी, अलग अलग छठ घाटों के अंदर में, अलग अलग छठ घाटों में पूरी जोर शोर से तैयारियां चल रही थी। चूँकि आज बिल्कुल वो संपूर्ण हो चुका है। आज शाम का ये पहला अर्घ लोगों का होगा। जो व्रतियां हैं, जो छठ व्रत करते हैं, आज जो दूर दूर से इस छठ घाट में आते हैं, उनके लिए जो व्यवस्था है पूरी तरह से सुनिश्चित कर दिया गया है, साफ सुथरा तरीके से तैयार कर दिया गया है। लोग पूरी तरीके से सुनिश्चित होकर के यहाँ पर आकर अपने व्रत को पूर्ण कर सकते हैं। पहला जो अर्घ होता है वो शाम का होता है, दूसरा अर्घ अगले सुबह मॉर्निंग में होता है।
ये संस्कृत बिहार की ओर से ये तैयारियाँ की जाती है। यहाँ पर पूरी तरीके से मुस्तैदी के साथ यहाँ पे जो संगठन के लोग हैं वो तैयार रहते हैं और आने जाने वालों का व्यवस्थाओं को देखते हैं, छठ व्रतियों की व्यवस्था को देखते हैं, उन्हें किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं हो इसकी भी वो तैयारियाँ सुनिश्चित करते हैं। रात भर का स्टे का भी यहाँ प्रोग्राम होता है। जो संस्कृति बिहार जो संगठन है, संस्था है, उसके सौजन्य से सूर्य मंदिर प्रांगण में अलग अलग कार्यक्रम सुनिश्चित सुनिश्चित किया जाता है। रात भर जो दूर दूर से आने वाले लोग जो हैं यहाँ पर रहते हैं, क्योंकि अगले सुबह अर्ली मॉर्निंग आना उनके लिए मुश्किल होता है, इसलिए एक दिन पहले आकर के वो लोग रहते हैं। तो इस प्रकार से संस्कृति बिहार की ओर से और यहाँ की जो जनता की ओर से पूरी तरीके से मुस्तैदी का, का ये माहौल रहता है और लोग जो है अपने छठ व्रत को एक पूर्ण पूर्णता आहुति करते हैं और अपने मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो आज Newstop India की ये जो ग्राउंड रिपोर्टिंग जो आप छठ घाटों का देख रहे हैं, जहां पर आपको ये जो है मुआयना कराया जा रहा है कि किस घाट में किस प्रकार की तैयारियां हैं और कैसे वहां जाया जा सकता है, किस प्रकार से लाभ लिया जा सकता है। आज के इस छठ जो पंडा जो घाटों का विजिट करते हुए आज हम लोग आप पहुंचे हैं सूर्य मंदिर का ये जगह है, जहां पर हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ की व्यवस्था, यहाँ की साफ सफाई, यहाँ की समुचित इस पार्ट को कर सकते हैं। है कि ये जो Bundu का एक बहुत ही प्राचीन मंदिर है, सूर्य मंदिर, और इस सूर्य मंदिर के अंदर में बहुत दूर से मैं समझता हूँ कि ये सूर्य मंदिर का जो यहाँ मंदिर का प्रांगण है एक बहुत विशाल है, जहाँ पर दो चीज़ों का संयोग होता है। दो चीज़ों का संयोग होता है, जिसमें पहली चीज़ जो है ये सूर्य भगवान के से समर्पित ये त्यौहार है और ये छठ व्रतियों के लिए यहाँ पर एक अनुपम संग्रह है, जहाँ पर लोग आस्था का डुबकी भी लगाते हैं और भगवान सूर्य का अनुपम दर्शन भी करते हैं। भगवान सूर्य का अनुपम दर्शन इसलिए भी करते हैं क्योंकि यहाँ पर जैसे ही सूर्य जो अर्घ अर्पण करने के तुरंत बाद उन लोगों को मौका मिलता है भगवान सूर्य का दर्शन करने का, तो एक अनुपम सा मौका है, एक ऐसा मौका है जहाँ पर लोग जो है अपनी आस्था को लेकर के आते हैं। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो छठ व्रती हैं ये केवल केवल लोकल स्थिति के ही नहीं है, बल्कि यहाँ के जो छठ व्रती हैं ये Bundu के आसपास अलग अलग जगह से लोग आते हैं। यहाँ जमशेदपुर से हैं, बिहार से भी आते हैं, धनबाद, हजारीबाग, बोकारो, ये तमाम एरिया से यहाँ पर लोग आते हैं। उनको ऐसा लगता है कि यहाँ पर आने के बाद उनकी जो मनोकामनाएं पूर्ण होती। दो चीज़ें होती हैं आप तो, एक तो व्यवस्था बहुत अच्छी रहती है, दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ भगवान सूर्य का दर्शन भी होता है। एक ऐसा अद्भुत ये जो नज़ारा है ये पूरे क्षेत्र में कहीं देखने को नहीं मिलता है। और इसको लेकर के संस्कृति बिहार की ओर से जो तैयारियां चलती हैं, संस्कृति बिहार की ओर से जो तैयारियां चलती हैं, आप देख सकते।
की ओर से जो यहाँ के साउंड्स, यहाँ की व्यवस्था को बिल्कुल मुस्तैदी के साथ किया गया है और सभी लोगों को बार बार जो भी यहाँ संगठन के लोग हैं, वो सभी संगठन के लोग उनकी तमाम प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन करने के लिए हमेशा मुस्तैद रहते हैं। और इसी व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए आज संस्कृति बिहार के जितने सारे सदस्य हैं और और जो संगठन है, जो संगठित होकर के यहाँ पर काम करते हैं, आप देख सकते हैं कि किस प्रकार की व्यवस्था रोड है। रोड से लेकर के यहाँ तक जो है तैयारियाँ पूरी होती रहती है और उसमें से भी क्या है कि लोगों को आने जाने में दिक्कत नहीं हो, व्हीकल्स का कोई दिक्कत नहीं हो, इस तरह की सारी व्यवस्थाएँ की गई हैं। क्योंकि यहाँ भीड़ काफ़ी ज़्यादा होती है, भीड़ इतनी ज़्यादा होती है कि लोगों को संभालने के लिए यहाँ पर मुस्तैद रहना पड़ता है। सुरक्षा की जो मुस्तैदी के साथ मुआयना किया जाता है। और आज हमारे बीच में Bundu थाना के जो इंस्पेक्टर हैं ये मौजूद हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि किस प्रकार की तैयारियाँ यहाँ पर की जा रही हैं, उनसे हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि क्या तैयारियाँ सुरक्षा को लेकर के, किस प्रकार की वो बात करना चाहिए। क्योंकि भीड़ भीड़ इतनी ज़्यादा होती है कि यहाँ पर लोगों को व्यवस्थित करने के लिए सुरक्षा मुहैया कराया जाता है। तो इंस्पेक्टर साहब हमारे बीच में मौजूद हैं, सुरक्षा को लेकर के किस प्रकार की तैयारियाँ की जा रही हैं? नहीं सर, सुरक्षा के लिए क्या तैयारियाँ की जा रही हैं?
देखिए, हमारे डीएसपी साहब तो अवकाश में हैं। उनकी अनुपस्थिति मतलब अवकाश में रहने का मैं आपके सामने बयान दे दे रहा हूँ। यहाँ जो सुरक्षा व्यवस्था है, आप देख रहे हैं, ये जो तालाब है, तालाब में ये एक रस्सी खींच दिया गया है, बैरिकेडिंग किया गया है। इससे उस किनारे गहरा पानी है, उसमें नहीं जाना है, किसी भी श्रद्धालु को उधर आगे नहीं बढ़ना है और जो भी है इधर ही रहना है। इसके अलावा जो यहाँ मंदिर का जो समिति है, उनके द्वारा ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं, इसमें लगाया गया है। यहाँ से किसी तरह किसी को भी कोई परेशानी होगी तो यहाँ से अनाउंस भी किया जाएगा।
तो दूसरी बात, यहाँ पर ऐसा बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, उसकी सुरक्षा को लेकर के हमारे जो प्रशासन है किस तरह से मुस्तैद?
दूसरी हाँ, वो बता दे रहा हूँ। करने के लिए हमारे यहाँ पुलिस बल की पर्याप्त व्यवस्था की गई है। हमारी महिला आरक्षी, महिला पुलिस पदाधिकारी भी रहेंगी। हमारे यहाँ से चौकीदार का की प्रतिनियुक्ति की गई है। मैं स्वयं यहाँ रहूँगा और मेरे पदाधिकारी, थाना के जितने पदाधिकारी हैं वो रहेंगे। पुलिस केंद्र से भी हमें हमें बल उपलब्ध कराई गई है, उनका भी यहाँ पर प्रतिनियुक्ति रहेगा।
वैसे Bundu नगर पंचायत में काफ़ी ज़्यादा छठ व्रतियों का त्यौहार बहुत मुस्तैदी के साथ लोग मनाते हैं, तो कितनी जगह में यहाँ पर तैयारियाँ प्रशासन की ओर से मुस्तैदी की जा की गई है?
हाँ, देखिए, जैसे यहाँ सूर्य मंदिर सबसे प्रमुख जगह है। इसके अलावा मैनेजर तालाब, खुदिया तालाब, बड़ा तालाब, रानी तालाब और एक बीच का टोली में एक तालाब है, उसका नाम पलवा पोखर, वहाँ। इतने जगहों, मुख्य यही जगह है Bundu में, यहाँ पर सारे जगह पर आ, सारी व्यवस्थाएं की गई है, पुलिस बल की प्रतिनिधि भी की गई है।
जो श्रद्धालु बड़े श्रद्धा के साथ इस त्यौहार को मनाते हैं, तो प्रशासनिक व्यवस्था की तरफ से आप जो श्रद्धालु हैं, जो छठ व्रती हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
यही कि शांतिपूर्वक छठ का पर्व महापर्व है ये, और इसमें शांतिपूर्वक ये मनाया जाता है, बड़ी श्रद्धा के साथ मनाया जाता है, आस्था के साथ मनाया जाता है, इसलिए सभी लोग यहाँ शांतिपूर्वक छठ का त्यौहार मनाएं। यही मेरा सभी को ये संदेश है।
हमारे बीच में इंस्पेक्टर मौजूद हैं, इन, इनसे हम बातचीत कर रहे थे कि किस प्रकार की तैयारियां प्रशासनिक तरीके से पूरे छठ व्रतियों के लिए किया गया। उनका कहना है कि किसी भी प्रकार की जो प्रशासन की तरफ से जो मुस्तैदी है वो हमेशा खड़ी रहेगी, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होने दिया जाएगा। महिला आरक्षियों की भी नियुक्ति की गई है, चौकीदारों की भी नियुक्ति की गई है और वो स्वयं खुद इसको कंट्रोल करने के लिए मुस्तैद रहेंगे। इन्होंने कहा है कि जितने भी छठ व्रती हैं बिल्कुल निडर और निडर होकर के आएँ और अपना जो भावना है उसका प्रदर्शन करें। अभी आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार की तैयारियां यहाँ पर सूर्य मंदिर का जो ये अनुपम तालाब है उस पर चल रहा है, और यहाँ पे जो संस्कृति बिहार कमेटी की ओर से कुछ सदस्य हैं उनकी क्या तैयारियां हैं उनको हम जानने की कोशिश करते हैं। क्या क्या तैयारियां हैं सूर्य मंदिर के इस प्रांगण में, क्या क्या तैयारियां बताइए।
छठ पूजा की सारी तैयारी की गई है, साफ सफाई से लेकर बिजली व्यवस्था, रोड का व्यवस्था, जिस तरह की सुविधा ना हो, असुविधा ना हो किसी छठ व्रती के लिए सारा ध्यान को रखा गया है।
अच्छा, दूसरी बात, अगर अभी बहुत सारे दूर दूर के लोग भी यहाँ पर व्रती आते हैं तो उनको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं हो। कई बार ऐसा भी है कि उनको एक जो काउंटर का नंबर लेना पड़ता है ताकि उनको कोई परेशानी नहीं हो, या क्या व्यवस्था है, किस प्रकार की व्यवस्था है?
काउंटर का व्यवस्था ना यहाँ तत्काल मिल जाता है, यहीं पे टेंट गड़ा हुआ रहता है, यहाँ पे संपर्क करेगा पदाधिकारी से, वो तुरंत ले जाकर बैठा देगा वहाँ पे।
जहाँ जगह होना।
हाँ, जहाँ जगह होना।
अच्छा, कुछ लोग पहले से भी संपर्क कर रहे हैं, उनका व्यवस्था हो गया
उनका कूपन है ना, कूपन कटा हुआ रहता है, कूपन नंबर मिल जाता है, कूपन से व्हाट्सएप कर दिया जाता है और सारा सुविधा मैंने बता दिया जाता है पहले ही कि यहाँ क्या क्या है। सो
तो आपको इस बार चूंकि कोविड का जो चैलेंज था, तो आपको इस बार क्या एक्सपेक्टेशन है, कितने लोग यहाँ पर इस बार आ सकते हैं?
हम लोग यहाँ पे जो कोविड का नियम है उसको पालन करते हुए उस तरह से घाट का निर्माण किया गया और इसमें ज़्यादा भीड़ न लगाया जाए, मास्क का इस्तेमाल किया जाए, ये सारा चीज़ बोला गया है। यहाँ रहने का भी व्यवस्था नहीं है,
अच्छा, इस बार हमेशा की तरह रात में संस्कृति विहार की ओर से मंदिर प्रांगण में कुछ व्यवस्था हुआ करता था, इस बार की क्या व्यवस्था है?
व्यवस्था रहता है, हर बार रहता है, लेकिन इस बार हम लोग की तरफ से रहने की व्यवस्था प्रशासन की मना किया गया, इसलिए हम लोग अपने व्यवस्था को उसको बंद कर दिया।
माने अब जो लोग हैं, जो भी लोग दूर दूर से भी आ रहे हैं, वो अपने रिस्क पे आए, यहाँ पर
जी, अपने रिस्क पे आए और अपने रिस्क पे ही जाएंगे, ठीक ना?
रिस्क पे आए और यहाँ पर इस बार संस्कृति बिहारी की तरफ से कोई रात को ठहरने की व्यवस्था नहीं है, नहीं ना?
हाँ बस। जी नहीं है।
जैसा कि आप सभी को पता है कि हमेशा यहाँ होता था कि लोग जब दूर दूर से आते थे और अभी हमारे संस्कृति बिहार की कमेटी की ओर से जो भी हमें जानकारी मिली उसके हिसाब से आप ये देख रहे हैं कि जो दूर दूर से लोग आते थे उनके लिए रात की ठहरने की व्यवस्था थी, लेकिन चूँकि प्रशासनिक जो पोर्टफोलियो है उसके हिसाब से इस बार ऐसा व्यवस्था नहीं किया गया है। चूँकि हमेशा से लोगों को लगता है कि जा कर के रात को स्टे करेंगे ताकि हम सुबह तुरंत से अपना अर्घ दे पाएँ। तो इस बार आपको ये जो ग्राउंड रिपोर्टिंग आप देख रहे हैं ये आपकी जानकारी के लिए है कि किस प्रकार से, हाँ, किस प्रकार से तैयारियाँ यहाँ पर हो रही है ताकि आप इस बात से सुनिश्चित हो सकें। दूसरी बात यह है कि आपकी इस बार की क्या व्यवस्था है, इसको लेकर के हम हमारे बीच में प्रमोद जी हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे। संस्कृति बिहार के ये बहुत ही एक्टिव मेंबर हैं। क्या तैयारियाँ हैं इस बार संस्कृति बिहार की ओर से छठ व्रतियों के लिए?
देखिए, प्रत्येक वर्ष की भांति इस बार भी भारत के सबसे विशालतम सूर्य मंदिर में और छठ व्रतियों के लिए संस्था की तरफ से सब प्रकार की योग व्यवस्था की गई है। प्रकाश की व्यवस्था, जल की व्यवस्था, उनके लिए जो लोग आ जाएँगे दूर से नहीं जा पाएँगे जमशेदपुर और उसके बाहर के लोग, झारखंड के बाहर के व्यवस्था घोषित रूप से तो नहीं है, लेकिन अगर रहते हैं तो उनके लिए आवासीय व्यवस्था भी, उनके लिए भोजन जलपान की भी व्यवस्था, पूरा आप साफ सफाई देख रहे हैं, पूरे घाट की व्यवस्था, संपूर्ण व्यवस्था निःशुल्क संस्था के द्वारा प्रत्येक वर्ष गत 25 वर्षों से निरंतर होता आ रहा है।
अभी जिस प्रकार से कोविड का समय है उसके हिसाब से बहुत से लोगों को ये शंका है कि आ, किस प्रकार की तैयारियाँ होगी, चूँकि हो सकता है कि बहुत ज़्यादा भीड़ हो, क्या एक्सपेक्ट करते हैं इस बार आप?
हम लोग कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए इसीलिए टोकन की व्यवस्था किए हैं कि दूरी मेंटेन हो, लेकिन छठ महापर्व जो है उसमें दूरी मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि नर्क जो अर्घ देना है वो नज़दीक से देना है, लेकिन फिर भी कोशिश रहेगी कि घाट पर बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं हो, उनके जो सहयोगी हैं दूर से सहयोग करें और संगठन को भी साथ दें और देश को भी सुरक्षित रहें, खुद सुरक्षित रहें।
तमाम छठ व्रतियों को आप क्या इस बार संदेश देना चाहते हैं? हम चाहते हैं कि आप का जो विचार है, आपका जो मंशा है, आपका जो मंतव्य है, आप बताएँ लोगों को कि किस प्रकार इस बार छठ व्रत करें वो लोग।
देखिए, ऐसा मानना है कि व्रत करने से भी ज़्यादा फायदा है व्रतियों को सहयोग करने में। हम तो उनसे यही करें कि अभी तक जो हमारी मेंटेलिटी है, पर्व करते हैं मैं और मेरा परिवार, इससे सभी ऊपर उठे। सभी नागरिकों से मेरा निवेदन रहेगा कि हम और हमारा समाज कैसे सुरक्षित रहे, देश कैसे सुरक्षित रहे, पर्व भी करें और देश भी कैसे बचे और समाज भी कैसे बचे, इसके लिए ज़रूर चिंतन करें।
ये थे हमारे बीच में प्रमोद जी संस्कृति बिहार की ओर से और तमाम व्यवस्थाएँ जो हम देख रहे हैं। इन्होंने कहा है कि बहुत दूर से भी जो लोग आएँगे, हालाँकि घोषित नहीं है, लेकिन जो दूर से आएँगे जिनको जाने के लिए समुचित व्यवस्था शायद ना हो पाए, उनके लिए ऐसी व्यवस्था की गई है। बिल्कुल निःशुल्क वहाँ पर ठहरने की व्यवस्था है, भोजन की व्यवस्था है और निश्चित रूप से पिछले पच्चीस वर्षों से लगातार ये कार्यक्रम संस्कृति बिहार की ओर से चलता आ रहा है और भारत के विशालतम जो कि आज जिस पर्व की हम बात करते हैं, छठ पूजा की बात करते हैं तो एक अनुपम संग्रह है जहाँ पर भगवान सूर्य का दर्शन अर्घ देने के मात्र भी हो, के तुरंत बाद भी होता है और और अर्घ देने के बाद शुरुआत में भी होता है। तो ये एक अनुपम संग्रह है और इसीलिए बहुत सारे दूर के लोग यहाँ पर आते हैं। आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार की तैयारियाँ हैं, ये एक बहुत भव्य तैयारियाँ चल रही हैं और निश्चित रूप से छठ व्रतियों के लिए एक एक बहुत ही अच्छा बात कही जा सकती है कि वो सारी लोग यहाँ पर आकर के दूरी मेंटेन करते हुए, हालांकि ठीक है, ये ऐसा त्यौहार जैसा कि प्रमोद जी ने कहा, ऐसा त्यौहार है जिसमें दूरी मेंटेन तो शायद नहीं हो सकता है, फिर भी एक जो उसका व्यवस्था है उसको करते हुए इसको आप करें और खुशहाल ज़िंदगी जिएं, समाज को एक बेहतर मैसेज दें, देश को एक अच्छा लेवल पे लेके जाएं। तो हमारे सहयोगी आशीष प्रमालिक के साथ Jagatpal, Newstop India, Bundu.